नमस्कार दोस्तो पाइपिंग में पर्फेक्शन एस्टरल के साथ सीरीज में आप कफ वागत है आप जानते ही होंगे कि पाइप्स की दुनिया काफी बड़ी है पाइप्स कहीं प्रकार के होती है उनकी विशिष्टाओं के अनुसार उनकी उपयोग भी अलग-अलग होते है और इस सीरीज में हम जानेंगे किन-किन कारणों से प्लास्टिक पाइप सबसे भैतर विकलत है जँग प्रतीरोद सबसे बहला कारण है भैतर जँग प्रतीरोदक शम्ता जैसा कि आप जानते हैं, मेटल की पाइपिंग सिस्टम में सबसे बड़ी समस्या जन्की होती है, प्लास्टिक पाइप्स में ऐसी कोई समस्या नहीं होती, और यह काफी केमिकल्स का भी प्रतिरोद कर सकती है, एनर्जी की बच्चत, एनर्जी की बच्चत देखें, तो प्लास्टिक पाइप्स की प्रडक्शन में अन्य प्रकार की पाइप्स की तुलना में कम एनर्जी यूज होती है, इनके ट्रांस्पोर्ट, हैंड्लिंग, इंस्टॉलेशन और मेंटेरेंस में भी कम एनर्जी और रिसॉर्सेज पर खर्च होता है, लीकेज का कम रिस्क, पाइपिंग में सबसे बड़ी परेशान होती है लीकेज की, पर क्या आप जानते हैं प्लास्टिक पाइप्स में यह रिस्क काफी कम हो जाता है, और इन में जॉइंट भी कम रखते हैं, अन्य पाइप की तुल्णा में प्लास्टिक पाइप्स को लगाना बिलकुल आसान होता है, है ना, रीसाइक्लिंग का संभव प्लास्टिक पाइप्स में रीसाइकलिंग भी संभव है आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि प्लास्टिक पाइप्स का उप्योग पचास से अधिक वर्ष तक भी किया जा सकता है इतना ही नहीं इतने यूज के बाद उनको रीसाइकल भी किया जा सकता है और इन में से फिर से अन्य प्रोडक्ट बनाये जा सकते हैं अब आप भी मानेंगे ये पर्यावरन के लिए ये कितनी अच्छी बात है तो दोस्तों आज पाइपिंग में पर्फेक्शन एसल के साथ सीरीज में प्लास्टिक पाइप्स क्यों भैतर है ये हमने जाना इस पूरी सीरीज में ऐसी ही कुछ रोचक और उप्यों की जानकारी आप पास सकते हैं आपकी और भारत की भरोसे बन पाइपिंग कंपनी एसल के साथ